दोस्तो हैमिस्टर कॉम्बैट की लिस्टिंग 26 सेप्टमबर 2024 को होने वाली है और आप लोगो को ओफीसियल आनाॉसमेंट मिल भी चुकिये साइड में आप लोग देख सकते हो एरड्रोब वाले सेक्षन में आप लोग जाके देखोगे तो यहाँ पे लिस्टिंग डेट 26 सेप्टमबर के बाद क्या होगा 26 सेप्टमबर के बाद यह टोकन लिस्ट होगा और लिस्ट होने के बाद आप लोग इसे सेल कर पाओगे और सेल करने के बाद आप लोग विड्रॉल कर पाओगे और मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर बिलकुल सेफली समझाने वाल पेले यहाँ पे आप लोग जब विड्रॉल वाले उप्शन में जाते हूँ तो यहाँ पे ओके एक्स था ठीक है अभी बाइविट भी आ चुका है लेकिन बाइविट इंडिया के अंदर रन कर रहा है लेकिन ओफिस्यल ही नहीं है आप लोग प्लेश्टोर पे जाओगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और बात करते हैं हैं हैमिस्टर कॉमबेट को सेल और विड्रॉल कैसे करना है लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से छोटी सी रुक्वेस्ट करूँगा अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ र जरूर से जोइन करना क्योंकि टेलीगराम चैनल पे मैं आप लोगो को हर एक चीज का अपडेट देता हूँ जैसे कि अभी आप लोगो पता है टू मार्किट का एक अपडेट आया था उसमें आप लोगो एरड्रॉप मिल रहा था मैंने उसका वीडियो बनाया और वीडियो कोई भी प्लेटफॉर्म प्रोजेक्ट आएगा आप लोगो को हमारे टेलीगराम पे मिलेगा तो टेलीगराम चैनल जोइन कर लो टेलीगराम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा चली अब बात करते हैं हैमिस्टर कॉमबेट के बारे में सबसे पहले हमिस्टर कॉमबेट को ओपन करोगे तो आप लोग को यहां पे अपने आपको एक्टिव रखना है आप लोग यहां पर देखो मेरा प्रॉफिट पराप्स दो मिलियन से जादा है अब यह प्रॉफिट पराप्स मेरा धाई मिलियन से जादा है और मैं अनेक्टिव हो जाऊ मैं इसे अपने बंद करके फोन को रख देता हूँ तो क्या है कि आप लोग के तीन घंटे के टोकन ही काउंट होंगे उससे ज़्यादा के काउंट नहीं होंगे और अगर आप लोग एक्टिवेट नहीं रहोगे यहाँ पे एक्टिव नहीं रहोगे तो आप लोग को जो एरड्रोप मिलने वाला है वो एरड्रोप मिलेगा नहीं क्योंकि जो बंदा एक्टिव रहेगा उसे ही एरड्रोप मिलेगा अब एक्टिव रहने के लिए आप लोग को इसके अंदर डेली रिवार जो मिलता है डेली चेकिन करना है डेली साइफर भी डालना है डेली कॉंबो भी डालना है और एक आधी गेम पे लेए करना है ठीक है यह चारो काम करोगे तो आप लोग यहाँ पे एक्टिव रहोगे ठीक है और आप लोगो को नीचे की तरफ अब यहाँ पे Binance मेरा सेलेक्ट हो चुका देख सकते हो ठीक है अब Binance सेलेक्ट हो गया आप लोगो को क्या करना है यहाँ पे AirDrop बाले Option पे जाना है और यहाँ पे आप लोगो को Tone जो Wallet आप लोगो मैंने पहले भी वीडियो बनाया था Tone आप लोगो को Wallet create करना पड़ेगा तो यहाँ पे create करने के बाद आप लोगो को Tone Wallet अपना Connector लेना है अब आती है main बात देखो OKX जो है वो इंडिया के अंदर run नहीं कर रहा है अगर आप लोग इसमें मतलब account बनाओगी तो इसके लिए आप लोग को application डाउनलोड करना पड़ेगा और आप लोगो को यहाँ पे जो भी मतलब की safest है वो नहीं मिलेगा आप लोग यहाँ पे safe feel नहीं कर पाओगी बट जो यह Bybit है यह इंडिया के अंदर run दो गर रहा है लेकिन officially play store पे नहीं है तो आप लोगो को क्या करना है Bybit का link मैंने description box में दिया हुआ है अगर आप लोगोंने already यहाँ पे account बनाया हुआ है तो अच्छी बात है अगर account नहीं है तो मैंने description में link दिया हुआ है आप लोग उस link पे click करके Bybit को download कर लेना है और उसमें registration कर लेना है और यहाँ पे आप लोगों को registration करने के लिए बोला हुआ है और यहाँ पे बोला हुआ है कि आप लोगो को KYC कम्प्लीट करनी है जल्दी से जल्दी क्योंकि 26 सेप्तमबर को आने में 22-21 दिन रह गए है 21-22 दिन के अंदर आप लोगो को पूरी चीजें जितनी भी चीजे समझाईगी है वो सब की सब ready रखनी है अगर आप लोग 26 सेप्तमबर के बाद KYC करोगे तो आप लोगो को पता है KYC करने में भी time लगता है और भी platform यहाँ पे है, tone keeper है, बहुत सारे platform है जिनका use आप लोगो को करना पड़ेगा तो यह सारी चीजें आप लोगो को already करके रखनी पड़ेंगी तभी आप लोग यहाँ पे जल्दी से sale कर पाऊगे और मैं आप लोगो को एक चीज़ अर बता देता हूँ एरड्रॉप के लिए आप लोगो को high alert रहना पड़ेगा अगर एरड्रॉप के लिए आप लोग alert नहीं रहोगे तो एरड्रॉप कोई और बंदा ले जाएगा मान के चलो कि 4 लाग का एरड्रॉप इन लोगों ने लॉंच किया है तो आप लोगो का वो एरड्रॉप 400 रॉपे में भी नहीं जाएगा मान के चलो अगर आप लोग एक दिन भी लेट हो जाते हो तो अगर एक दिन भी लेट हो गई तो 400 रॉपे में भी आप लोगों का एरड्रॉप नहीं सेल होगा मतलब आप लोगों को यहाँ पे high alert रहना पड़ेगा एरड्रॉप के लिए भी ठीक है बागी सारी चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई है और मैं आप लोगों को एक चीज और बता देता हूं अगर आप लोगोंने Finance के अंदर अकाउंट नहीं बनाया है तो बाइनेस के अंदर भी अकाउंट बना लेना है क्योंकि जो यह भाइभिट है ना Bybit है इसका जो आप लोग इस में से जो भी पैसा मतलब जो token transfer करोगे वो Binance के अंदर करोगे देखो मैंने Bybit का account बनाया हुआ है मैं आपको बदा देता हूँ देखो Bybit के अंदर मैं आ चुका हूँ अब यहाँ पे आप लोग direct अपने bank के अंदर transfer नहीं कर सकते हो, जो भी token है, तो आप लोग उन token को कहाँ पर transfer करोगे, Binance के अंदर, तो Binance का account भी मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, यह देखो मैंने Binance को भी open कर लिया है, तो यहाँ पर आप लोगो Binance का भी account बना के रखना है, तभी आप लोग यहाँ पर अपने tokens को सही तरीके से और safely sale कर पाओगे, पहले आप लोगों को Bybit के अंदर मिलेगा, उसके बाद आप लोगों Bybit से Binance के अंदर जाना है, और Binance के अंदर जाने के बाद आप लोग बैंक के अंदर पैसा transfer कर सकते हो, यह तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है, और यहाँ पर A drop है जो वो आप लोगों का 22 दिन बाद यहाँ पर आ जाएगा, तो इस चीज़ के लिए आप लोगों को हमारा Telegram चैनल जोइन कर लेना है, लिंक आपको description box में मिलेगा, daily combo card, daily cipher code, यह भी आप लोगों को हमारे Telegram पे मिलेंगे, और की किस तरीके साप लोगों को मिलेगी, यह भी आप लोगों को हमारे Telegram पे देखने को मिल जाएगा, तो कैसा लगा आपको यह वीडियो comment box में जरूर बताना, अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर देना